मैं इसलिए हमेशा ये कहता हूँ कि पोजीशन 2:30 से लेके 2:45 या मैक्सिमम 3 बजे के आसपास जब एक्सपायरी में आप ट्रेड कर रहे हो तो आपको अपनी पोजीशन से एग्जिट हो जाना चाहिए। अगर आप ये फॉलो नहीं करते हैं, अगर आप ऐसा नहीं करते होंगे तो इस एक्सपायरी पे अगर आपने ट्रेड किया होगा तो आपको समझ में आया होगा कि क्यों हम, हमें पहले पोजीशन से निकल जाना चाहिए। आपने देखा होगा 3:10 के बाद का जो मूवमेंट है बैंक निफ्टी और निफ्टी में, वो एक एक रुपये वाली पुट जो 25 रुपया हो गई, 20 रुपया हो गई। एक्सपायरी के दिन हम क्या करते हैं, 15 20 25 रुपये वाली put option call option sell करते हैं last to last, but zero के चक्कर में कि ठीक है ख़त्म हो गई पोजीशन को बराबर नहीं करना, फिर उसका हमें जो कॉस्ट, फिर जो उसका हमें नुकसान भुगतना पड़ता है वो आप समझ सकते हो। वो लास्ट एक्सपायरी में हमें सीखने को बहुत अच्छे से मिला। ओके, हमने जो स्ट्रैटेजी बनाई थी और जो स्ट्रैटेजी हम बनाते हुए आ रहे हैं, चाहे वो वीकली स्ट्रैटेजी हो या फिर वीकली Expiry Strategy हो, आपने देखा होगा जो भी स्ट्रैटेजी ट्रेड कर रहे हैं या स्ट्रैडल में, स्ट्रैंगल में, एक्सपायरी के दिन या वीकली स्ट्रैटेजी एग्जीक्यूट कर रहे हैं, वहाँ पे मल्टीपल एडजस्टमेंट है, बहुत सारे एडजस्टमेंट करने पड़ते हैं। आपने गौर किया होगा, go and check my strategy, मैंने अभी तक वीकली दस ग्यारह स्ट्रैटेजी दी है और uh, आपको वीकली Expiry Strategy जो लगभग 6 महीने दे चुका है, ठीक है ना। Go and check without any adjustment. सिर्फ एक स्ट्रैटेजी मुझे याद है जहाँ पे मैंने आपको दिया था जिसमें एक बार आपको एडजस्टमेंट करना पड़ा था। So I am planning the strategy way कि आपको उसमें बहुत ज़्यादा एडजस्टमेंट ना करना पड़े, मैक्सिमम 1 से 2, इससे ज़्यादा नहीं। लेकिन टचवुड अभी तक सिर्फ 16 स्ट्रैटेजी में एक स्ट्रैटेजी मैंने ऐसे दिया आपको जिसमें आपको एडजस्टमेंट करना पड़ा, वो भी एक बार। बाकी 15 स्ट्रैटेजी ऐसी थी जिसमें कोई एडजस्टमेंट नहीं करना पड़ा, और 16 की 16 स्ट्रैटेजी में एक स्ट्रैटेजी में सिर्फ आपको 2200-23 रुपये का लॉस हुआ है। Otherwise go and check the profit. Okay, so मैं ये बता रहा हूँ आपको कि सबसे पहले अगर आप वीकली एक्सपायरी पे काम कर रहे हो तो आपको क्या करना है, पोजीशन 2:30 से 3 बजे के आसपास निकल जाना है, ठीक है। और स्ट्रैटेजी ऐसे फ्रेम करना है कि बहुत ज़्यादा एडजस्टमेंट करने की ज़रूरत नहीं पड़े आपको, ठीक है। 5-6 लाख रुपए भी आप डिप्लॉय कर रहे हो तो बहुत है। आपको ये टारगेट लेके चलना है कि अगर मैं 5-6 लाख रुपए डिप्लॉय कर रहा हूँ तो इसका 4-5% भी मुझे निकल जाए तो बहुत है। Go and check last expiry क्या हुआ, इस एक्सपायरी भी मार्केट हमें फेवर नहीं किया, फिर भी हम 2200-2300 के प्रॉफिट में निकले। लास्ट एक्सपायरी हमने 50,000 के आसपास प्रॉफिट बुक किया था। मार्जिन डिप्लॉयमेंट कितना है, हर एक्सपायरी पे हम इतना ही कर रहे हैं, 4 से 5 लाख के आसपास। वीकली स्ट्रैटेजी में भी हम इतना ही कर रहे हैं, 4 से 5 लाख, और हम वीकली एक्सपायरी में भी 5% प्लस बुक कर रहे हैं और आपको एक्सपायरी पे भी। ओके, तो कि आपको यही देखना है कि स्ट्रैटेजी प्लान कैसे करना है, ठीक है। अब आप एक्सपायरी के दिन भी आप स्ट्रैडल में काम कर रहे हो, एक्सपायरी के दिन भी स्ट्रैंगल में आप काम कर रहे हो, मार्केट के मूवमेंट के अकॉर्डिंग आपको बहुत एडजस्टमेंट करने पड़ रहे हैं, फिर भी जाके आप 1 से 2% 3% निकाल पा रहे हो, या maximum time you are going into losses. I ओके, तो मैं क्या कर रहा हूँ, स्ट्रैडल नेकेड नहीं करता, स्ट्रैंगल नेकेड नहीं करता। जो भी स्ट्रेटजी बना रहा हूँ, चाहे वो बाइंग कम सेलिंग ज़्यादा हो या सेलिंग कम बाइंग ज़्यादा हो, बट वो हेज्ड रहती है, ठीक है। उसके बाद बैक टू बैक मैंने आपको Telegram पे अपडेट भी दिया, इसलिए मैंने कहा था कि मेरा जो चैनल है Money Management के नाम से ज्वाइन कर लो, वहाँ पे मैं अपडेट देता रहता हूँ स्ट्रैटेजी से भी रिलेटेड और स्टॉक से भी रिलेटेड। तो मैं वहाँ पे आपको स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस भी दिया था बैंक निफ्टी का, कि बैंक निफ्टी में आपने देखा कैसा शार्प मोमेंटम आया था थर्सडे को। मैंने कहा था thirty five seven hundred strict stop loss, adjustment नहीं करना, पोजीशन से आउट होना है। थर्टी फाइव सेवन हंड्रेड पे भी आप प्रॉफिट में थे लगभग नौ सौ रुपये के आसपास। कब? जब आपका जो लेबल है जहां पे हमने डिसाइड किया था स्टॉप लॉस रखेंगे, वो लेवल ब्रीच करने के बाद भी। ओके, तो आपको स्ट्रैटेजी इसी तरह से प्लान करनी, या तो आपको स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस रख के एग्जिट मारना है, या फिर आपको मैक्सिमम दो एडजस्टमेंट करना पड़े, उससे ज़्यादा नहीं, क्योंकि एक्सपायरी में आपको कितना टाइम मिलता है, ठीक है, पूरा वीक तो आपके पास है नहीं, एक दिन का टाइम मिलता है, वो भी आप दस बजे स्ट्रैटेजी एग्जीक्यूट करते हो तो दो से ढाई से तीन बजे के आसपास आपको निकलना होता है, ठीक है। तो मैक्सिमम एडजस्टमेंट के चक्कर में आपका सारा पैसा किस में चला जाएगा, ब्रोकरेज में और चार्जेस में। ओके, सो एक से दो, इससे ज़्यादा एडजस्टमेंट नहीं। लेकिन मैं यहाँ आपको आपको स्ट्रेटेजी देता हूँ without any adjustment, so you can understand which is better. Okay, so I keep helping you to give the strategy and I keep trying to make you understand how to deploy this strategy. तो आज हम यहाँ पे ही बात करने वाले हैं, मैं आपको स्क्रीन पे दिखाऊंगा कि लास्ट वीक हमने जो स्ट्रेटजी एग्जीक्यूट की थी, ठीक है, उसकी क्या खासियत थी, कैसे हमने इसको मैनेज किया और क्यों हम दो से ढाई बजे के आसपास बुक करके पोजीशन को निकल, लगभग हमने दो पैंतालीस के आसपास पोजीशन बुक करी थी, पोजीशन से हम निकल गए थे लगभग बाईस सौ पच्चीस सौ प्रॉफिट बुक करके। ओके, तो थोड़ा सा उस स्ट्रैटेजी को हम वापस से एक बार डिस्कस करते हैं स्क्रीन पे, क्यों हम पोजीशन से निकल गए और आपको इस तरह की स्ट्रैटेजी अगर डिप्लॉय करते हो तो आपको भी क्यों निकल जाना चाहिए और मैक्सिमम एक सौ दो एडजस्टमेंट आपका क्या होना चाहिए, correct. So come and let's have a look to my screen.
तो स्ट्रैटेजी हमने थर्सडे को यही प्लान किया था। ओके, ये आप थोड़ा ग्राफ के ऊपर मत जाना क्योंकि ये ऑलरेडी एक्सपायर हो चुका है, इसलिए इस तरह ग्राफ दिख रहा है। आप देखो हमने क्या किया था, बाइंग कम सेलिंग ज़्यादा रखी थी। और इसमें एक चीज़ आप ध्यान रखना, मे बी आप इस स्ट्रैटेजी को इतना गौर से आ, मतलब देख रहे हो या नहीं, आ, अगर पेपर ट्रेडिंग भी कर रहे हो, क्योंकि लगभग सिक्स वीक्स हो चुके हैं ऑलरेडी। देखो क्योंकि और मैंने वीडियो में ये मेंशन भी किया था कि ऑलरेडी मार्केट में तीन दिन बहुत हेवी वॉलेटिलिटी रही, बहुत हेवी वॉलेटिलिटी, तो आपको थर्सडे वाला जो दिन है उसमें वॉलेटिलिटी कम मिल सकती है आपको, तो उसी के अकॉर्डिंग आपको स्ट्रैटेजी प्लान करना है। इसलिए मैंने बैंक निफ्टी को ऑप्ट भी करा था, ठीक है। और साथ में मैंने कहा था कि स्टॉप लॉस भी स्ट्रिक्ट मेंटेन करेंगे अगर ऐसा हुआ कि अनसर्टेनिटी कुछ हो गई, मेरे अगेंस्ट गया मार्केट तो, ठीक है। और मैंने ये मेंशन किया था कि पोजीशन अपने को दो, दो से तीन के बीच, मतलब ढाई से तीन के आसपास हम पोजीशन से वैसे भी निकल जाते हैं। आप जाओ Telegram चैनल पे चेक करो, हम मैंने आपको बैक टू बैक अपडेट वहाँ पे दिया है कि कब पोजीशन से आपको एग्जिट लेना है और कब एडजस्टमेंट करना है और कब एंट्री मारनी है।
एंट्री का तो ऑलरेडी हम पहले आपको बता देते हैं, ठीक है। तो ये पोजीशन हमने फ्रेम की थी, यहाँ पे क्या किया था देखो, पैंतीस एक सौ वाली, थर्टी फाइव वन हंड्रेड और thirty five one hundred call option put option, ये दोनों हमने बाई किया था, ठीक है। ये शॉर्ट नहीं किया था, बाई किया था, शॉर्ट स्ट्रैडल नहीं बनाया था, मैंने लॉन्ग बनाया था। अब साथ में देखना मैंने क्या किया, पैंतीस पाँच सौ वाली जो कॉल ऑप्शन है इसको मैंने बाई किया, सॉरी सेल किया, कितने, पाँच लॉट। अभी ये देखो थर्टी फाइव वन हंड्रेड की कॉल ऑप्शन मैंने जो बाई की थी और thirty five hundred, thirty five five hundred की जो कॉल ऑप्शन सेल की, इस दोनों के बीच का गैप क्या है, लगभग फोर हंड्रेड, यही गैप है। और जब thirty five hundred, thirty five one hundred की पुट ऑप्शन सेल करी है और उससे और इसका गैप कितना है, थर्टी फोर सिक्स हंड्रेड, लगभग पाँच सौ पॉइंट। तो यहाँ पे मैंने हंड्रेड पॉइंट स्पेस ज़्यादा रखा था। मैं हमेशा ये कहता हूँ आपको, जब भी आप कोई भी स्ट्रैटेजी बना रहे हो ना, तो सेल साइड को ना आपको सेफ रखो। क्यों? चलो मार्केट तो बढ़ता है थोड़ा, मार्केट जब बढ़ता है तो मार्केट की जो बढ़ने की स्पीड होती है वो गिरने की स्पीड से कम होती है। जब मार्केट गिरेगा ना तो यह बहुत फास्ट गिरता है, बहुत फास्ट। आपको याद हो जाए अभी सिक्स हंड्रेड पॉइंट निफ्टी गिरी थी, ठीक है। इससे पहले भी आप जाके फॉल देख लो, तो जो गिरने का जो स्पीड होता है ना बहुत स्पीड होता है, तब आपकी पोजीशन एक बार आप संभाल नहीं पाते हो। लेकिन फिर भी जब बाइंग साइड में आप कोई नेकेड पोजीशन बनाए हो या पार्शियली हेज है या दूर से हेज करा तो उसमें आपको थोड़ा मौका मिल जाता है। आप समझ रहे हो बात को? इसीलिए मैं कह रहा हूँ जब भी आप आ, ऐसी कोई पोजीशन बना रहे हो तो आपको डाउन साइड ज़्यादा कैप करके चलना चाहिए या ज़्यादा आपको सतर्कता बरतनी चाहिए, चाहे आप स्टॉप लॉस लगा रहे हो, हेजिंग कर रहे हो, जो भी कर रहे हो, ठीक है। अब ये पोजीशन हमने डिप्लॉय किया तो हमने हंड्रेड पॉइंट का ज़्यादा स्पेस रखा, किधर, डाउन साइड पे। और फिर जब मार्केट स्टार्ट हुआ तो हमारा प्रॉफिट 900 से स्टार्ट हुआ, 900 से, और है ना ये 12 बजे तक 1100, 1200 यहीं पे घूम रहा था। उसके बाद 12 बजे के बाद ये मूव करना शुरू हुआ और ये गया था 4200 के आसपास, इससे ऊपर नहीं जा पाया स्ट्रैटेजी के प्रॉफिट, ठीक है। और इसकी जो क्लोजिंग हुई है वो स्ट्रैटेजी की क्लोजिंग के आगे एकदम तीन उनतीस पे क्लोज कर रहे हो पोजीशन, तो लगभग छः सौ रुपये के लॉस में क्लोज हुई। लेकिन हम पोजीशन कब एग्जिट हो गए थे, लगभग दो बजकर पचास मिनट पे हम पोजीशन से एग्जिट हो गए थे, ठीक है। तो यहाँ पे हमने कितना प्रॉफिट बुक किया था, प्लस बाईस सौ का प्रॉफिट, ठीक है। Telegram पे है, आप चेक कर लेना। अब इसमें देखो मैक्सिमम प्रॉफिट हमें कितना हो सकता था, सत्रह हज़ार नौ सौ का, ठीक है। और मैक्सिमम लॉस अनडिफाइंड था, क्यों? क्योंकि हमने बाइंग दो दो लॉट करी थी और सेल तीन तीन लॉट एक्स्ट्रा करी थी। इसलिए मैंने कहा था कि मुझे तो ये लग रहा है कि एक्सपायरी जो है आपकी क्या होनी चाहिए, रेंज बाउंड एक्टिविटी होनी चाहिए, रेंज बाउंड। पर अगर कोई अनसर्टेनिटी होती है तो उसके लिए भी हम तैयार हैं, ठीक है। तो हमारा ये ब्रेक इवन था। अब देखो डाउन साइड पे कितना दूर हमारा ना ब्रेक इवन, लगभग मार्केट कहाँ चल रहा था, थर्टी फाइव वन हंड्रेड। जब भी तो यहाँ पे हमने स्ट्रैडल बनाया था, और यहाँ से लगभग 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 800 पॉइंट नीचे, ठीक है। और अपसाइड में कितना, बहुत कम मार्जिन लगा था, हमने 500 पॉइंट का ही मार्जिन रखा था, 500, ठीक है। तो गैप इसलिए मैंने रखा था, आप समझ में आया आपको कि मैंने गैप क्यों रखा था, क्योंकि अपसाइड मोमेंटम कम लग रहा था और होना था अगर मोमेंटम अगर हो जाता तो डाउन साइड में ज़्यादा हो सकता था, इसलिए हमने स्पेस ज़्यादा बढ़ा कर रखा। क्यों? क्योंकि इस वीक में पुराना, इस वीक में आप जाकर देखो तीन दिन जो है इसी तरह के झटके हमें मिले कि डाउन साइड आपको बड़ा मूव देखने को मिला, भले बाद में आपको वी शेप रिकवरी देखने को मिली हो, लेकिन डाउन साइड में मूव ज़्यादा देखने को मिला, इसलिए हमने ये वाला पार्ट बहुत सेफ रखा था, ठीक है। पर हुआ क्या, आप बैंक निफ्टी के चार्ट पे आ जाते हैं, थोड़ा देखो, पर आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, ये देखो ये मार्केट लगभग आप देखोगे तो यहाँ पे मैं लगाता हूँ इसको और एक डाउन पे भी लगाता हूँ, है ना, एक हॉरिजॉन्टल लाइन यहाँ पे भी डालता हूँ, ठीक है। ये यहाँ तक वाली जो चार्ट है ना, ये वाला तेईस तारीख तक का ये वाला है, ठीक है। फिर ये ट्वेंटी फोर्थ का है, यहाँ तक है, ठीक है, यहाँ तक ये। अब देखो यहाँ पे, चलो पहले यहाँ पे देख लेते हैं, ये मोमेंटम देख रहे हो आप, मार्केट ओपन होने के बाद यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहा था मार्केट, देखो यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहा, मैंने कहा ना कि 12 बजे तक हमारा 1100, 1200, 2000 के आसपास तक का प्रॉफिट था। जब यहाँ पे मार्केट मूव हुआ ना थोड़ा अपसाइड, देखो यहाँ से मार्केट ऊपर निकला, ये वाला लेवल ब्रेक करके मार्केट ऊपर निकला, तो हमारा प्रॉफिट यहाँ पे जब कंसोलिडेट हो रहा था तो हमारा प्रॉफिट लगभग 4000 के आसपास गया, ठीक है। लेकिन जैसे मार्केट यहाँ पे अपसाइड मूव हुआ, बहुत स्पीड से मूव हुआ था, अगर आपको याद हो, आपने मार्केट देखा हो तो ये बहुत स्पीड मूव हुआ था, और मार्केट कहाँ तक आया, पैंतीस पाँच सौ इकतालीस के आसपास। तब मैंने आपको Telegram पे मैसेज डाला कि आपको पैंतीस सात सौ का स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस रखना है। यहाँ पे भी आप निकलते तो आपको लॉस कुछ नहीं होता पैंतीस सात सौ पे, ठीक है। पर मैंने कहा कि स्टॉप लॉस स्ट्रिक्ट रखना है, अगर पैंतीस सात सौ ब्रेक किया तो और मोमेंटम आपको आगे देखने को मिल सकता है, बट ये इसी लेवल से यहाँ से घूम गया, ठीक है। मार्केट फिर यहाँ पे कंसोलिडेट होके इधर कंसोलिडेट करने लगा, ठीक है। तो ढाई बजे से तीन बजे के बीच हमने प्लान कर रखा था, हमेशा हम ये कहते हैं कि पोजीशन से आपको एग्जिट कर जाना है, ठीक है। और मैंने लगभग तीन बजे सारी पोजीशन क्लियर करके आराम से मैं सोचा कि चलो अब सिस्टम बंद कर देता हूँ। अचानक से देखो तीन दस में क्या हुआ, यहाँ पे ज़बरदस्त सेलिंग आई, एग्जैक्ट तीन दस, देख रहे हो ये वाला, यहाँ पे तीन दस में ये सेलिंग आई और देखो यहाँ पे जाके रुका है, वन साइडेड मूव। तो एक एक रुपये वाली जो पुट ऑप्शन है ना, ये पच्चीस पच्चीस रुपये हो गई, जिसने पाँच दस रुपये में सेल कर रखा था वो इतना ड्रास्टिकली ऊपर गया, इसीलिए आपको पोजीशन पहले क्लोज करना था। हालांकि हमने दोनों साइड पोजीशन अपनी सेफ बना रखी थी, लेकिन जब भी मार्केट इतना तेजी से गिरता है ना, खास करके एक्सपायरी के दिन, अगर मार्केट में किसी भी साइड मोमेंटम ज़्यादा हुआ तो क्या होता है, आपने अगर ग्रिक्स देखा होगा तो एक बार मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। ये जो है गामा, ये क्या होता है, ऑप्शन के प्राइस पे हावी हो जाता है, ठीक है। और जो ऑप्शन का प्राइस हो वो एट द मनी हो या आउट द मनी, एक बार उसको एक्सेलरेट करता है बहुत स्पीड, ठीक है। तो आप जब भी देखोगे जो गामा का एक्शन होता है वो आप ऐसे मार्केट में देखोगे एक्सपायरी के दिन एक एक रुपये वाली चीज़ सौ सौ रुपये हो जाती है। वो क्या होता है, वो गामा की वजह से वो एक्सेलरेट हो जाता है और ये जो मोमेंटम है उसको कैच करता है, ठीक है। इसलिए आपको आगे से ध्यान रखना, अगर इस बार आपने नहीं किया तो आगे से जब भी पोजीशन आप बना रहे हो तो तीन बजे से पहले आपको पोजीशन से बाहर हो जाना है। अब ये देख लो मार्केट कहाँ पे क्लोज हुआ, मार्केट आपका क्लोज हुआ पैंतीस एक सौ, ठीक है। और हम कहाँ तक सेफ थे, हमारा सेफ्टी देखो हमने कहाँ तक ले रखी थी, हमने सेफ्टी ले रखी थी चौंतीस तीन सौ तक। अगर इधर आ जाता ना चौंतीस पाँच सौ, तब तो बल्ले बल्ले इधर इधर वाले प्रॉफिट पे पहुंच जाते। लेकिन प्रॉब्लम क्या थी कि पैंतीस, लगभग पैंतीस दो सौ और पैंतीस तीन सौ इस तरह से थी कि इस बीच में अगर हमें रहता तो तीन चार हज़ार का नुकसान हो सकता था, ऐसे ही कुछ था। यहाँ वाला, ये वाला देख रहे हो आप, ये वाला part, look at this part, ये जो बीच में थोड़ा सा आपको ये चार्ट में दिख रहा है, यहाँ पे हमारा देखो मैक्सिमम तैंतीस सौ का लॉस हो सकता था अगर मार्केट में एकदम मोमेंटम नहीं होता और मोमेंटम होने के बाद भी सेंटर पे क्लोज हो जाता, तो हम तो हाथ पे हाथ रख के बैठते नहीं, सेटिंग उसको जरूर एडजस्ट करते, पर डाउन साइड भी हम सेफ थे और अप साइड भी हम सेफ थे, बीच में गड़बड़ थी, ठीक है। तो उसको बहुत हम इजीली एडजस्ट कर सकते थे क्योंकि मैक्सिमम लॉस कितना था तीन हज़ार तीन सौ, बट बाकी हमने कितना कैप्चर कर रखा था वो देखो। So this is how you can plan this strategy. अभी आपने देखा होगा और भी बहुत सारे लोग स्ट्रेटजी प्लान करते हैं, ट्रेड करते हैं, डिस्कस करते हैं। मैंने ये देखा है कि मैक्सिमम बहुत ज़्यादा एडजस्टमेंट है, दस पंद्रह एडजस्टमेंट कर लेते हैं, ठीक है। उसमें क्या होगा कि ब्रोकरेज और चार्जेस आपके चले जाएंगे और प्रॉफिट कुछ नहीं बच पाएगा। और go and check my strategy, मैंने एडजस्टमेंट तो दिया ही नहीं है, सिर्फ एक स्ट्रेटजी में एक एडजस्टमेंट दिया, that's it. So this is how we are creating this strategy and this is the power of a strategy. Okay, only straddle and strangle is not there, many other ways to trade in stock market, in option especially. मैं इसलिए कहता हूँ ऑप्शन में सिर्फ ऑप्शन ही ऑप्शन है, बट ओनली बात क्या है कि आपको आनी चाहिए कि उसको डिप्लॉय कैसे करना है, यूटिलाइज करने का कैसे करना है। ओके दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.